दोस्तों, बहुत ही बड़ी खबर और बुरी खबर भी साथ में चौंकाने वाली खबर भी। भारत का चावल निर्यात ठप, और वो भी मालगाड़ियों की शॉर्टेज के कारण। सुन रहे हो भक्तों? दोस्तों, इस महीने के लिए भारत का लगभग एक तिहाई चावल निर्यात मालगाड़ियों की कमी के कारण अटका हुआ है और अधिकांश व्यापारियों ने विलंब शुल्क से बचने के लिए फरवरी के निर्यात अनुबंधों पर हस्ताक्षर करना बंद। मित्रों, इसीलिए दुनिया के सबसे बड़े चावल निर्यातक भारत से निर्यात में मंदी के कारण थाईलैंड और वियतनाम जैसे प्रतिद्वंद्वी अपने चावल उच्च कीमतों पर विदेश में बिक्री कर रहे हैं और बड़ा लाभ कमा रहे हैं। तो दोस्तों, चावल जैसे आइटम में भी भारत मात खा गया या यूँ समझो कि ढीला पड़ गया, मगर वो भी इसलिए कि मालगाड़ियाँ ही उपलब्ध नहीं। कैसा देश बन गया है हमारा भारत मोदी के होते हुए, जहां मालगाड़ियों की इतनी कमी के कारण चावल का एक तिहाई एक्सपोर्ट कम और इस इलेक्शन के टाइम में हमारे मोदी साहब और लंबा फेंके जा रहे के भारत को विश्वगुरु बनाएंगे। डीलरों ने कहा कि पाँच लाख टन से अधिक गैर बासमती चावल की लदान, जिन्हें छत्तीसगढ़ से बंदरगाहों तक ले जाने की आवश्यकता है, मालगाड़ियों की कमी के कारण अटक गई है। वे लगभग एक दशमलव पाँच मिलियन टन चावल का हिस्सा हैं जिसे भारत ने इस महीने निर्यात करने की योजना बनाई थी। ओलम इंडिया के चावल व्यवसाय के उपाध्यक्ष नितिन गुप्ता ने कहा, मालगाड़ियों की कमी के कारण माल उत्पादक केंद्रों से बंदरगाहों तक नहीं जा सकता है। ट्रेनों की उपलब्धता पर कोई स्पष्टता नहीं है, इसलिए कोई भी ताज़ा माल की पेशकश नहीं कर रहा है। भारत के सबसे बड़े चावल निर्यातक सत्यम बालाजी के कार्यकारी निदेशक हिमांशु अग्रवाल ने कहा कि भारतीय शिपमेंट में देरी से निर्यातकों को भारी परेशानी हो रही है, क्योंकि शिप की दरें बढ़कर तीस हजार डॉलर प्रतिदिन हो गई हैं और कुछ निर्यातकों को अपने पूरे मार्जिन को मिटाते हुए पाँच लाख डॉलर तक का भुगतान करना होगा। भारत के चावल निर्यातक संघ के अध्यक्ष कृष्णा राव ने कहा कि ऊंची कीमतों और शिपिंग में देरी के कारण कुछ खरीदार थाईलैंड और म्यांमार जैसे प्रतिद्वंद्वी एक्सपोर्टर्स की ओर रुख कर रहे हैं। राव ने कहा, हमने वाणिज्य मंत्रालय से रेलवे वैगनों की उपलब्धता बढ़ाकर हमारी मदद करने का अनुरोध किया है, मगर भारत के वाणिज्य और रेल मंत्रालय ने टिप्पणी के अनुरोधों का कोई जवाब नहीं दिया है। भारत दुनिया का सबसे बड़ा चावल निर्यातक है। अगर भारत के चावल के एक्सपोर्ट में कमी होती है तो पाकिस्तान और थाईलैंड जैसे देशों का एक्सपोर्ट बढ़ जाता है और उन्हें ऊंचे दाम भी मिलते हैं।
पहले व्यापारी रेलवे वैगनों की अनुपस्थिति में ट्रक से काम चलाया करते थे, लेकिन डीजल की कीमतों में भारी ऊंचाई पर पहुंचने से ट्रक ड्राइवरों ने पिछले छह महीनों में माल ढुलाई रेट में काफ़ी वृद्धि की है। तो देख लिया दोस्तों, हम कहां से कहां जा रहे हैं, हैं? समंदर से तालाब में, वो इसलिए क्योंकि मोदी है तो मुमकिन है, और ऐसी सूरत में नंगा नहाएगा क्या और निचोड़ेगा क्या वाली सूरत हाल पैदा हो गई है।
वो वो, वो डायलॉग क्या मारते थे तुम? हाँ? नंगा क्या? नंगा नहाएगा क्या? निचोड़ेगा क्या? निचोड़ेगा। तो आ गया।